नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज हम लोग 3 दिसंबर 2021 के दैनिक क्विज की चर्चा करेंगे, जो कि आपके आगामी संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो आइए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवातों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है? उनमें एक स्पष्ट वाताग्र प्रणाली, वाताग्र मतलब फ्रंट, यानी जो विपरीत स्वभाव वाली वायु राशि, यानी गर्म वायु राशि और ठंडी वायु राशि जब मिलती हैं तो वाताग्र जनन होता है। तो इसी से संबंधित यह शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति होती है। तो इसमें यही दिया है कि इनमें एक स्पष्ट वाताग्र प्रणाली होती है जो उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में मौजूद नहीं होती है। यह कथन एकदम सत्य है। यह भूमि और समुद्र दोनों से उत्पन्न हो सकते हैं, जबकि उष्णकटिबंधीय चक्रवात महासागरों में उत्पन्न होते हैं और तटीय भागों यानी स्थलीय भागों तक आते आते वह क्षीण हो जाते हैं। यह पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ते हैं, यह भी कथन सत्य है। यह जो है याद रखेंगे, उष्णकटिबंधीय चक्रवात पूरब से पश्चिम की ओर गति करते हैं, अतः यह तीनों कथन सत्य है, अतः आंसर डी होगा। तो यह उड़ीसा के 14 जिले चक्रवात अलर्ट पर हैं, यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं यह बंगाल की खाड़ी वाला क्षेत्र है, यहीं पर चक्रवात आने की संभावना है। तो इसका नाम जावद बताया जा रहा है। पिछले अगर कुल महीनों की अगर बात की जाए तो आप लोगों ने अध्ययन किया होगा ताउते चक्रवात का, यास चक्रवात का। तो ताउते कहाँ आया था? अरब में, जबकि यास जो है बंगाल की खाड़ी में आया था। इसके बाद जवाद नामक यह चक्रवात का खतरा मंडरा रहा है। तो भारतीय मौसम विभाग ने देश भर में अलर्ट जारी कर दिया है। 3 दिसंबर को जवाद मध्य बंगाल की खाड़ी में चक्रवात के रूप में विकसित हो सकता है। उड़ीसा सरकार ने भी चक्रवाती तूफान के मद्देनजर 14 जिलों को हाई अलर्ट पर रखा है। तो यह महत्वपूर्ण है खबर से संबंधित। और इसमें जो है तूफानों का जो नामकरण होता है, जैसे भी इसका नाम जवाद पड़ेगा, तो यह सऊदी अरब के, इस बार किसने रखा है? सऊदी अरब के सुझाव पर इस तूफान का नाम जवाद रखा गया है। और जवाद एक अरबी शब्द है जिसका अर्थ ही होता है उदार, यानी यह उतना प्रभाव मतलब प्रभावशाली नहीं होगा जितना कि यास और ताउते थे। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि जब यह सतह से टकराएगा तो 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ज़्यादा इसकी हो सकती है, हालांकि, लेकिन यह उतना नुकसान नहीं पहुंचाएगा। और इन साइक्लोन के नाम की शुरुआत अटलांटिक क्षेत्र में 1953 के एक संधि के दौरान हुई थी, जबकि हिंद महासागर में व्यवस्था 2004 में हुई थी। तो भारत की पहल पर 8 देशों ने इस तूफान का नामकरण शुरू किया। इनमें भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, मालदीव, म्यांमार, ओमान, थाईलैंड शामिल था। फिर 2018 में यूनाइटेड अरब अमीरात, ईरान, कतर, यमन आदि देश इसमें शामिल हुए। अब यहाँ पर बात होती है कि उष्णकटिबंधीय चक्रवात क्या है। यह आप लोगों ने काफी बार हम लोग चर्चा कर चुके हैं, पढ़ चुके होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि निम्न दाब क्षेत्र होता है केंद्र से बाहर की ओर, तो यहाँ पर यह काफी विनाशकारी होता है उष्णकटिबंधीय चक्रवात। हमेशा याद रखिएगा कि यह विषुवत रेखा पर चक्रवाती स्थिति कभी भी उत्पन्न नहीं होती, क्योंकि विषुवत रेखा पर कोरियालिस बल का अभाव पाया जाता है। तो यह कहा जाता है कि यह 8 डिग्री से लेकर के उत्तर तक, यानी उष्णकटिबंधीय चक्रवात यह कह सकते हैं कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य, यानी उत्तर और दक्षिण अक्षांश की पट्टी में यह विकसित होता है 8 से 15 डिग्री, और यह पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ते हैं। विशेष रूप से ट्रॉपिकल साइक्लोन महासागरों के ऊपर विकसित होते हैं और जैसे जैसे ही तटीय क्षेत्र यानी स्थलीय भाग में जाते हैं तो ये क्षीण होते जाते हैं। फिर बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात, जिसे हम शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात भी कहते हैं, यह दोनों गोलार्धों में, यानी इसके ऊपर अब क्या आएगा, टेम्परेट रीजन, ट्रॉपिकल के बाद टेम्परेट रीजन आता है, तो 35 से 65 डिग्री अक्षांशों के मध्य यह केंद्रित होते हैं। इनकी उत्पत्ति जल और स्थल दोनों पर होती है और यह पश्चिम से पूर्व की ओर चलते हैं। अब बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय भाषा संस्थान मैसूर 1 लाख से कम लोगों द्वारा बोली जाने वाली भारत की सभी मातृभाषाओं, भाषाओं की सुरक्षा, संरक्षण और प्रलेखन पर काम करता है। यह कथन असत्य है, क्योंकि यह 1 लाख नहीं होगा, इसमें 10,000 होना चाहिए। तो यहाँ पर यह कथन असत्य हो जाता है। दूसरा है, यूनेस्को सुरक्षित और विलुप्त के बीच भाषा जोखिम के 4 स्तरों के साथ संचालित होता है। यह कथन एकदम सत्य है। तो अतः आंसर क्या होगा, केवल 2 होगा। तो आइए खबर देखते हैं, यह PIB में आई हुई है। तो भारत की लुप्त प्राय भाषाओं की सुरक्षा और संरक्षण योजना, जिसे एस.पी.पी.ई.एल कहा जाता है, तो लुप्त प्राय भाषाओं सहित सभी भारतीय भाषाओं को बढ़ावा देने के लिए यह किया जा रहा है। तो सरकार की जो नीति है कि लुप्त प्राय भाषाओं सहित सभी भारतीय भाषाओं को बढ़ावा देना है। तो इसके लिए जो एस.पी.पी.ई.एल जो योजना है, इसके तहत Central Institute of Indian Language, जिसे CIIL Mysore, 10,000, यहीं पर देखिए उत्तर मिल जाता है। तो 10,000 से कम लोगों द्वारा बोले जाने वाली भारत की सभी मातृभाषाओं, भाषाओं के संरक्षण या कह सकते हैं सुरक्षा और संरक्षण तथा प्रलेखन पर यह कार्य करता है, जिन्हें लुप्त प्राय भाषा कहा जाता है। तो इसके पहले चरण में 117 लुप्त प्राय भाषाओं, मातृभाषाओं को प्राथमिकता के आधार पर अध्ययन और प्रलेखन के लिए चुना गया है। तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने लुप्त प्राय भाषाओं के संरक्षण के लिए दो योजनाओं, कौन-कौन सी, भारत में स्वदेशी और लुप्त प्राय भाषाओं में अध्ययन और अनुसंधान के लिए राज्य विश्वविद्यालयों को अनुदान सहायता, और दूसरा है केंद्रीय विश्वविद्यालयों में लुप्त प्राय भाषाओं के लिए केंद्र की स्थापना। तो वर्ष 2015-16 से लेकर 2019-20 के दौरान लुप्त प्राय भारतीय भाषाओं के संरक्षण के लिए यूजीसी और CIIL द्वारा उनकी योजनाओं के तहत 45.89 करोड़ रुपए की राशि जारी की गई है। तो यूनेस्को ने खतरे के आधार पर भाषाओं को इस प्रकार वर्गीकृत किया गया है, जिसमें सुभेद्य, निश्चित रूप से लुप्तप्राय, गंभीर रूप से लुप्तप्राय, गंभीर संकटग्रस्त। तो यूनेस्को ने भारत की 42 भाषाओं को गंभीर रूप से संकटग्रस्त के रूप में मान्यता दी है। अब यहाँ पर थोड़ा सा यह जान लीजिए, यह योजना क्या है। लुप्तप्राय भाषाओं की सुरक्षा और संरक्षण के लिए योजना एस.पी.पी.ई.एल। तो यह 2013 में मानव संसाधन विकास मंत्रालय, जिसे अब शिक्षा मंत्रालय कहते हैं, द्वारा स्थापित किया गया था। इसका मात्र एक लक्ष्य यही है कि उन भाषाओं का दस्तावेजीकरण करना, संग्रह करना जो लुप्तप्राय हो गई हैं या जल्द ही लुप्तप्राय होने की संभावना है। तो इस योजना की देखरेख मैसूर कर्नाटक में केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान द्वारा की जाती है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग केंद्रीय और राज्य विश्वविद्यालयों में लुप्त प्राय भाषा अनुसंधान केंद्रों की स्थापना के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करता है। और केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान, इसकी स्थापना 1969 में हुई थी। कहाँ है? मैसूर में है। और यह मानव संसाधन विकास मंत्रालय या वर्तमान में शिक्षा मंत्रालय, इसको ब्रैकेट में लिख सकते हैं। पहले मानव संसाधन मंत्रालय हुआ करता था, अब इसे शिक्षा मंत्रालय कहा जाता है। तो इसके अंतर्गत आता है। इसका उद्देश्य ये कि भारतीय भाषाओं का विकास करना, क्षेत्रीय भाषा केंद्र, सहायता अनुदान योजना, राष्ट्रीय परिरक्षण सेवा, यह सब कार्य हैं, इसके उद्देश्य हैं। अब बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा से सुमेलित है? तो यहां पर देखिए पर्व या इसे त्योहार भी कह सकते हैं, फेस्टिवल। तो हॉर्नबिल त्योहार कहाँ मनाया जाता है? नागालैंड में, यह एकदम सही है। वंगाला मेघालय में मनाया जाता है, यह भी सही है। मायोको ये गलत हो जाता है, ये अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। तो अतः आंसर क्या होगा? केवल एक और दो। तो यह भी PIB में आई हुई खबर है, a fusion of culture and fun hornbill festival. तो यह जो है हॉर्नबिल उत्सव नागालैंड की समृद्ध संस्कृति, जीवन शैली और भोजन की आदतों को दर्शाता है। यह नागालैंड की स्वदेशी योद्धा जनजातियों का सबसे बड़ा उत्सव है और 10 दिनों तक यह मनाया जाता है। हॉर्नबिल को कहा जाता है धनेश पक्षी भी कहा जाता है और यह नागा जनजातियों की सांस्कृतिक और लोक कथाओं में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। इस देश के भीतर और विदेशों से कई पर्यटक इस त्योहार को देखने के लिए आते हैं। तो इस तरह से अष्टलक्ष्मी यानी नागालैंड आते हैं। यह त्योहार वर्तमान में नागालैंड के प्रमुख हिस्सों में मनाया जा रहा है। इसमें किस्मा से कोहिमा, मोको, मंचुंग, दीमापुर, ओखा आदि शामिल हैं। इसमें मेन आकर्षण का केंद्र जैसे पारंपरिक कला, लोकगीत, खेल, जनजातीय जीवन, आदिवासी झोपड़ियों, लकड़ी की नक्काशी, ड्रम वाद्य यंत्रों, यह सब स्वादिष्ट व्यंजन, भोजन, यह सब जो है इस त्योहार की प्रमुख आकर्षण हैं। अब यहीं पर आप लोग देख सकते हैं कि कहाँ से कौन सा त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है। जैसे आंध्र प्रदेश में आप देख सकते हैं उगाडी, दक्कन फेस्टिवल, ब्रह्मोत्सवम। यह अरुणाचल प्रदेश में देखिए रेह, बूरी बूट, मायाको, यहाँ पर देख रहे हैं ना मायाको, यहीं से आपका उत्तर मिल जाता है। इसी तरह से आसाम में अंबुबाची मेला, भोगली बिहू, इस तरह बिहार में छठ पूजा, इसी तरह से छत्तीसगढ़ में जो है माघी पूर्णिमा, गुजरात में कच्छ उत्सव, और यह है नवरात्रि, जन्माष्टमी। इसी तरह से हिमाचल प्रदेश में जो है गोची फेस्टिवल, हरियाणा में बैसाखी, झारखंड में करम उत्सव, इसी तरह कर्नाटक में मैसूर दशहरा उगाड़ी यहाँ फेमस है। इसी तरह से केरला में ओणम, विशु, मध्य प्रदेश में लोकरंग उत्सव, तेजाजी, खजुराहो फेस्टिवल, मेघालय में नौग्रेम फेस्टिवल, खासिस फेस्टिवल, वांगाला, यहाँ पर देखिए ये भी आया हुआ है। तो इस तरह से महाराष्ट्र में गणेश उत्सव, गुड़ी पाड़वा, मणिपुर में पोरांग, मिजोरम में चपचारकुट फेस्टिवल, नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल, उड़ीसा में रथ यात्रा, पंजाब में लोहरी बैसाखी, राजस्थान में तीज बूंदी, सिक्किम में लोसार, ये भी आ चुका है एग्जाम में, तमिलनाडु में पोंगल, तेलंगाना में बोनालू उत्सव, त्रिपुरा में खारची पूजा, वेस्ट बंगाल में दुर्गा पूजा, उत्तराखंड में गंगा दशहरा, उत्तर प्रदेश में रामनवमी, गंगा महोत्सव, नवरात्रि, खिचड़ी, यह सब महत्वपूर्ण उत्सव हैं, इन्हें ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं, डोनबास संघर्ष किसके बीच का विवाद है? ग्रीस और टर्की, फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम, रूस और यूक्रेन, खासकर पूर्वी यूक्रेन। तथा आंसर क्या होगा? सी होगा। तो यह द हिंदू में आई हुई खबर है, tension rise over Russian border buildup. तो यहां पर आप देख रहे हैं डोनबास रीजन ऑफ ईस्टर्न यूक्रेन। तो यह मानचित्र में देखेंगे तो और आसान हो जाएगा। तो इस क्षेत्र पर रूस जो है अपने सैनिक की शक्तियों को बढ़ा रहा है। तो इस तरह से रूस और यूक्रेन की सीमा के पास अपने सैन्य बलों का निर्माण कर रहा है। तो यह रूसी सीमा से लगभग 300 किलोमीटर की दूरी पर 92,000 से अधिक सैनिकों को जमा कर दिया है। कहां पर? पूर्वी यूक्रेन के डोनबास क्षेत्र से। तो यह क्षेत्र एक संघर्ष क्षेत्र है जहां यूक्रेन रूस समर्थित अलगाववादियों से जूझ रहा है, जबकि यूक्रेन और पश्चिम ने रूस पर आक्रमण की तैयारी करने का आरोप लगाया है और रूस ने बदले में कहा कि पश्चिम पर रूस विरोधी उन्माद का आरोप लगाया गया है। तनाव बढ़ने के साथ साथ अमेरिकी विदेश मंत्री एंथनी ब्लिंकन ने बुधवार को चेतावनी दी कि अगर रूस यूक्रेन पर हमला करता है तो वाशिंगटन कार्रवाई के लिए तैयार होगा, और जबकि 2 दिसंबर को ही बैठक होनी थी। तो इस तरह से यहां पर तनावपूर्ण स्थिति है। इस खबर को जरूर देखिएगा। अब बढ़ते हैं संघ लोक सेवा आयोग में आए हुए प्रश्न की। 2017 में आया हुआ प्रश्न है। तो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें। तो इस तरह से अठारह सौ सत्तावन से लेकर के 1947 तक का एक लिस्ट बना लीजिए कि कब कब कौन सी घटनाएं हुई, कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था। तो रॉयल नेवी जो सेना में विद्रोह हुआ था, भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था, दूसरा गोलमेज सम्मेलन। तो अब यहाँ पर देखिए भारत छोड़ो आंदोलन कब? 1942 में। ये कब हुआ था? 1946 में। और ये कब हुआ था? 1931 में। तो इसी से आपको पकड़ में आ जाएगा। तो सही कालानुक्रमिक क्रम क्या होगा? तो अब यहाँ पर देखिए घटनाओं पर अगर दूसरा गोलमेज सम्मेलन यानी थ्री टू वन, तो थ्री टू वन क्या है आंसर? यहाँ पर आप देख सकते हैं सी उत्तर होगा। तो यहाँ पर और भी देख सकते हैं रॉयल इंडियन नेवी विद्रोह जो कि 18 फरवरी 1946 से 23 फरवरी 1946 तक चला था। तो यह जो है भारत छोड़ो आंदोलन द्वितीय विश्व युद्ध के समय 8 अगस्त 1942 को आरंभ हुआ था। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। और दूसरा गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 को लंदन में हुआ था, तीनों गोलमेज सम्मेलन। और यही दूसरा सम्मेलन है जिस था जिसमें कांग्रेस ने पार्टिसिपेट किया था और महात्मा गांधी भी भाग लिए थे। और लंदन से वापस आकर यह सम्मेलन कह सकते हैं या गोलमेज सम्मेलन सक्सेस नहीं था। तो ऐसे में गांधी जी ने पुनः सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ कर दिया था। अब बढ़ते हैं Fact of the Day, पाइका विद्रोह। तो Paika rebellion to be in history text book. तो यहां पर आप देख सकते हैं कि पाइका विद्रोह यह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के पहले ही घटित घटना थी। तो इस पर वहां की राज्य सरकार ने और केंद्र सरकार की तरफ से भी की जा रही है बात कि इसे पहला, इतिहास को बदलते हुए इसे पहला स्वतंत्रता आंदोलन विद्रोह कहा जाए। लेकिन केंद्रीय संस्कृति मंत्री ने कहा कि 1817 के उड़ीसा के पाइका विद्रोह को स्वतंत्रता का पहला युद्ध नहीं कहा जा सकता था, लेकिन इसे अंग्रेज के खिलाफ एक लोकप्रिय विद्रोह की शुरुआत के रूप में देखते हुए इसे कक्षा 8 की एनसीईआरटी बुक की इतिहास की पाठ्य पुस्तक में केस स्टडी के रूप में शामिल किया जाएगा। पाइका विद्रोह की स्वतंत्रता के पहले युद्ध के रूप में शिक्षा मंत्रालय के तहत भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद के परामर्श से जांच की गई थी। तो ऐतिहासिक दृष्टि से यह कहा जा सकता है कि पाइका विद्रोह, जिसे मार्च 1817 में स्थापित किया गया था और मई 1825 तक यह जारी रहा, ने भारत के वर्गों के साथ साथ जनता के लिए बाद में अनुसरण करने के लिए एक उदाहरण स्थापित किया था। तो जुलाई 2017 में राज्य सरकार की मंजूरी के बाद मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने पाइका विद्रोह को स्वतंत्रता के पहले युद्ध के रूप में घोषित करने के लिए केंद्र को लिखा था, जिस वर्ष उड़ीसा ने विद्रोह की द्विशताब्दी यानी 200 वर्ष मनाया था। तो इस तरह से पाइका विद्रोह याद रखेंगे, 1817 में उड़ीसा में हुए पाइका विद्रोह ने पूर्वी भारत में कुछ समय के लिए ब्रिटिश राज की जड़ें हिला दी थी। पूरी तरह से ब्रिटिश सरकार चकित रह गई थी। मूल रूप से पाइका उड़ीसा के उन गजपति शासकों के किसानों का असंगठित सैन्य दल था और इन लोगों ने 1817 में बक्सी जगबंधु विद्याधर के नेतृत्व में ब्रिटिश राज के विरुद्ध बगावत का झंडा उठा लिया था। और ब्रिटिश राज ने उड़ीसा के उत्तर में स्थित बंगाल प्रांत और दक्षिण में मद्रास प्रांत पर अधिकार करने के बाद अंग्रेजों ने 1803 में उड़ीसा को भी अपने अधिकार में कर लिया था, जिसका परिणाम यह विद्रोह हुआ। तो उस समय उड़ीसा के गजपति राजा मुकुंद देव द्वितीय अवयस्क थे और उनके संरक्षक जय राजगुरु द्वारा किए गए शुरुआती प्रतिरोध का क्रूरतापूर्वक दमन किया गया और जय गुरु के शरीर के जिंदा रहते हुए टुकड़े कर दिए गए। तो इस तरह से पाइका विद्रोह को कनिका, कुजंग, नयागढ़, घुमसुर के राजाओं, जमींदारों, ग्राम प्रधानों, आम किसानों का समर्थन प्राप्त था और यह विद्रोह बहुत तेजी से प्रांत के अन्य इलाकों जैसे पुर्ल, पीपली, कटक में फैल गया और बाद में हुई कई लड़ाइयों में विद्रोहियों को विजय मिली, लेकिन तीन महीने के अंदर ही अंग्रेज अंततः उन्हें पराजित करने में सफल रहे और इसके बाद दमन का व्यापक दौर चला। इसमें कई लोगों को जेल में डाला गया और अपनी जान भी गंवानी पड़ी। तो बहुत बड़ी संख्या में लोगों को अत्याचार का सामना करना पड़ा। कई विद्रोहियों ने 1819 तक गुरिल्ला युद्ध लड़ा, लेकिन अंत में उन्हें पकड़कर मार दिया गया और बख्शी जगबंधु को अंततः 1825 में गिरफ्तार कर लिया गया और इस तरह से यह आंदोलन कमजोर पड़ गया और कैद में रहते हुए उनकी मृत्यु अठारह में हो गई थी। आशा करता हूं कि आज का यह अंक आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।